शिक्षा विभाग ने पूरी बेशर्मी के साथ सिर्फ सैंतालीस सौ सीट भेजा, जबकि वही शिक्षा विभाग bihar विधानसभा के अंदर मेरे प्रश्न के जवाब में ये कह रहा है कि हम सारे अनएलिजिबल कैंडिडेट्स के ऊपर पूरक रिजल्ट देंगे, सारे मल्टीपल रिजल्ट के ऊपर पूरक रिजल्ट देंगे। करना तो उनको ये भी चाहिए था कि जो नियोजित शिक्षक पहले से थे और जो बीपीएससी में क्वालिफाई करके आ गए हैं, चूँकि उनका पद खाली हुआ नहीं, तो उनको आप उन्हीं के पद पर समाहित कर लिए होते तो और सीटें बचती।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation में हूँ आपके साथ नरोत्तम। बीपीएससी द्वारा पूरक परिणाम जारी कर देने के बाद भी जो छात्र हैं वो लगातार आंदोलनरत हैं। हमारे साथ हैं CPI-ML के विधायक Sandeep Saurav. बीपीएससी पूरक परिणाम जारी कर दिया, उसके बाद भी जो छात्र हैं वो लगातार आंदोलन कर रहे हैं।
देखिए, पूरक परिणाम जारी किया गया है, लेकिन इस परिणाम को जारी करने में जो नियम खुद शिक्षा विभाग ने बताया और बीपीएससी के चेयरमैन ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, वो ये था कि जो मल्टीपल रिजल्ट दिए गए हैं, एक व्यक्ति को कई सारे प्राथमिक पे भी, माध्यमिक पे भी, उच्चतर माध्यमिक पे भी ये जो रिजल्ट दिया गया है, और जो अनएलिजिबल हैं, जिनके डॉक्यूमेंट्स में कमी थी, ऐसे तमाम कैंडिडेट्स को लेकर के ये पूरक परिणाम देंगे, ये जब कहा गया था, तो फिर इतनी कम सीटों पर पूरक देने का कोई मतलब नहीं है। सत्ताईस सौ सीट पे आप पूरक दे रहे हैं। शिक्षा विभाग ने पूरी बेशर्मी के साथ सिर्फ सैंतालीस सौ सीट भेजा, जबकि वही शिक्षा विभाग bihar विधानसभा के अंदर मेरे प्रश्न के जवाब में ये कह रहा है कि हम सारे अनएलिजिबल कैंडिडेट्स के ऊपर पूरक रिजल्ट देंगे, सारे मल्टीपल रिजल्ट के ऊपर पूरक रिजल्ट देंगे। करना तो उनको ये भी चाहिए था कि जो नियोजित शिक्षक पहले से थे और जो बीपीएससी में क्वालिफाई करके आ गए हैं, चूँकि उनका पद खाली हुआ नहीं, तो उनको आप उन्हीं के पद पर समाहित कर लिए होते तो और सीटें बचती। तो कुल मिलाकर के ये कि शिक्षा विभाग को और ज़्यादा गंभीरता दिखानी होगी। ये कम गंभीर अप्रोच शिक्षा विभाग का लग रहा है मुझे, और इसमें माननीय शिक्षा मंत्री जी को भी हस्तक्षेप करना चाहिए।
आप मांग करेंगे शिक्षा मंत्री से?
मैं तो कब से मांग कर रहा हूँ, लेकिन अब बात है कि मांग करने से अगर कोई मांग मानी मान लिया जाए तो फिर बच्चों को इतना आंदोलन क्यों करना पड़ता? जो आंदोलन लोग कर रहे हैं, जायज़ मांग पर लोग, लोग संघर्ष कर रहे हैं और उनकी मांग के साथ हम हैं, उनके संघर्ष के साथ भी हैं।
सरकार करे कि हम रोजगार देने वाले हैं, हम युवाओं का सरकार है, लेकिन फिर भी जो छात्र हैं, नौजवान हैं, वो लगातार आंदोलनरत हैं।
छात्रों का काम है आंदोलन करना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग भी आंदोलन करते ही रहे हैं। लेकिन सरकार का ये क्लेम भी सही है कि इस दौर में bihar ही एक एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पे लाखों से लाखों की संख्या में बहालियाँ लगातार हो रही है। एक बहाली एक लाख नौ हज़ार की हुई, अब उसमें क्या कमी कमजोरी है वो अलग बात है, वो सरकार का मसला नहीं, वो विभाग का मसला है, वो बीपीएससी का मामला है। लेकिन सरकार ने ये साहस दिखाया कि हम एक लाख नौ हज़ार और उसके तुरंत बाद एक लाख बाईस हज़ार केवल एक विभाग में हम बहाली निकाल रहे हैं, फिर उसी तरीके से शिक्षा स्वास्थ्य विभाग में बहालियाँ निकलेगी।
तो इसमें तो bihar सरकार का कोई जोड़ अभी देश भर के अंदर कोई सरकार नहीं है कि इतनी बड़ी संख्या में युवाओं को रोजगार का मौका दे। bihar में मिल रहा है वो मौका।
जो छात्र हैं वो अब कोर्ट के दरवाजे खटखटा रहे हैं, कह रहे हैं कि हमें अब bihar सरकार और बीपीएससी पर भरोसा नहीं है।
कोर्ट का देखिए, बीपीएससी जैसी बहालियों में कोर्ट का दरवाज़ा हमेशा खुला हुआ है। मैं तो छात्रों से यही कहता हूँ, आप संघर्ष कीजिए। और संघर्ष का मतलब क्या है, दोनों बैटल है। सड़कों पर जो आपका संघर्ष है वो भी है, और जो लीगल स्ट्रगल आपका है, लीगल स्ट्रगल भी आपके पास ऑप्शन है, उसका भी इस्तेमाल करना चाहिए, करना चाहिए। लोगों को कर रहे हैं तो अच्छी बात है।
बाईस हज़ार बीएड अभ्यर्थियों के पर तलवार लटका हुआ है, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
बीएड अभ्यर्थियों पर नहीं लटका हुआ है, जो बीएड डिग्री धारक थे और जो प्राथमिक शिक्षक पहले से बहाल थे दो साल पहले से, उनके ऊपर लटका हुआ है। और मैंने देखा सुना है कि मीडिया के ही माध्यम से सुन रहा था कि सरकार ने तय कर लिया है कि सुप्रीम कोर्ट जाएगी सरकार, और ये अच्छी बात है। हमने शुरुआत में ही जब ये मामला सामने आया था हाई कोर्ट का वर्डिक्ट, तो हमने कहा था कि भाई सरकार को तत्काल हायर बेंच में जाना चाहिए। तो सरकार अगर सुप्रीम कोर्ट में जा रही है तो अच्छी बात है, वहाँ से अगर कोई पॉजिटिव आए तो अच्छी बात है, अगर नहीं आए तब मैं ये कहना चाहूँगा कि तब सरकार को एक अध्यादेश ला करके, एक नियमावली बना करके, कैबिनेट से पास करवा करके ये प्रावधान कर देना चाहिए कि जो बाईस हज़ार टीचर हैं जो दो साल से पढ़ा रहे हैं बच्चों को, उनको सिक्स टू एट में समाहित कर लिया जाएगा। वन टू फाइव में वो अभी हैं, उनको सिक्स टू एट में आप अगर आप ले लेंगे, काम वो वही करेंगे, पेमेंट तो लगभग उतना ही है, तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
मतलब सरकार बाईस लाख जो शिक्षक है उनके साथ खड़ी है।
सरकार की ये जिम्मेदारी होनी चाहिए कि भाई टीचर्स की गलती तो नहीं है। एनसीटी एनसीटी ने नियम बनाया और सरकार ने बहाली निकाली, बहाली में इन लोग का हुआ, छठे चरण की बहाली हुई, उस समय का यही नियम था। अब अचानक से अगर कुछ बैकग्राउंड से जाकर के, बैक से जाकर के नियम बदल रहे हैं आप, रेट्रोस्पेक्टिव तरीके से अगर कुछ चीज़ें बदल रही हैं, तो सरकार को इसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी और सिक्स टू एट में इनको समाहित कीजिए। इनकी नौकरी खत्म नहीं होनी चाहिए किसी भी हाल में, ये हम चाहते हैं। नौकरी खत्म होगी तो हम लोग सड़क पर उतरेंगे।
तो आपने सुना क्या कुछ कर रहे थे विधायक Sandeep Saurav, आप बने रहे News4Nation के साथ।